Hello guys, welcome to our YouTube channel K R Sahu class. आज का यह वीडियो मेरा बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आप सभी के लिए, चाहे वो बीए कर रहे हो English Literature से, चाहे रेगुलर सेमेस्टर कर रहे हो MA English, या फिर प्राइवेट ईयरली MA English कर रहे हैं, उन सभी के लिए स्पेशल है क्योंकि आप लोग क्वेश्चन, आप लोग के एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन आंसर पूछा जाता है और आज उसी का मैं ज़बरदस्त आप लोग को ट्रिक्स बता रही हूँ कि आप लोगों को किस टाइप से याद करना है क्वेश्चन आंसर को, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर, और किस टाइप से पूछा जाता है। बड़ा ज़बरदस्त ट्रिक्स बताने वाली हूँ, तो आप इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके रखिएगा। का वीडियो इस चैनल पे आते रहता है जो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहता है। अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ट्रिक्स है और शॉर्ट क्वेश्चन आंसर का ट्रिक्स है। तो इससे पहले मैं आप लोगों को ये बता देती हूँ कि किस किस टाइप से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो थ्री टाइप्स आते हैं, ठीक। थ्री टाइप्स में कैसे पूछे जाते हैं, चलिए ये देखते हैं। तो सबसे पहले आपका देखिए क्वेश्चन है, in which year was Mahatma Gandhi born, जिसमें आप लोग देख रहे होंगे आपके पास क्या है, चार ऑप्शन है, ठीक ना। ये चार ऑप्शन है और एक को चूज करके लिखना है जो आपको करेक्ट है ना, जो आंसर आपका करेक्ट है। जैसे किसमें करेक्ट है 1869, तो ये आंसर सही है। ये पहला टाइप्स है, ठीक है, जिसमें आपका एक नंबर का होता है क्वेश्चन, ठीक। अब दूसरा प्रकार का देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, he join the big school at the age of years. तो आप लोग को यहाँ पर डेज दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो इस टाइप से क्वेश्चन आता है, इसमें किसी भी प्रकार का ऑप्शन नहीं होता। जैसे यहाँ पर आपका ऑप्शन दिया है वैसे ऑप्शन नहीं होता है, डायरेक्ट आपका ये क्वेश्चन रहेगा और आपको नीचे आंसर लिखना है। ये सेकेंड टाइप है, ठीक है ना। जो आप तैयारी किए रहे हैं, आपको आंसर पता है तो आप आंसर इस प्रकार से लिखेंगे, है ना। ये दूसरा टाइप का है, ये भी आपका एक नंबर का होता है, ठीक है। अब अगला देखते हैं, describe is your own words Gandhi ji final stay in London. देखिए ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर में है, तो ध्यान बस इतना रखना है, ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर जो है वो दो नंबर का हो सकता है या पाँच नंबर का हो सकता है। इसमें वर्ड्स लिमिट रहता है, ठीक है। अगर दो नंबर के दो नंबर के लायक वर्ड्स लिमिट रहे, लिमिट रहेगा, या फिर फाइव नंबर का है तो फाइव नंबर के लायक वर्ड्स लिमिट उसमें रहेगा, ठीक है। वर्ड लिमिट रहता है जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है। अब आप लोग को इस वीडियो में बता रही हूँ कि आप लोगों को क्या क्या याद करना है जिससे कि आपका जो थ्री टाइप्स अभी मैं बताई हूँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन, वो कवर हो जाएंगे। चाहे आपके कोई भी सब्जेक्ट हो, प्रोज हो, पोइट्री हो, फिक्शन हो या ड्रामा हो, कोई भी सब्जेक्ट है तो सारे कवर हो जाएंगे। चाहे आप बीए हो या फिर प्राइवेट MA English हो या फिर रेगुलर MA English हो, सबके लिए यूजफुल है।
या मेरा वीडियो, ठीक है। तो क्या क्या याद करना है सबसे पहले आप लोग ये ध्यान से सुन लीजिए। देखिए, आप लोगों के लिए इंट्रोडक्शन सबसे इम्पोर्टेंट होता है। क्यों? इंट्रोडक्शन मतलब कि जो ऑथर है, आपके पास टोटल देखे होंगे एमए प्राइवेट या फिर जो रेगुलर है उसमें टेन चैप्टर होता है, फाइव यूनिट होता है, उसमें टेन चैप्टर, हर एक यूनिट में दो राइटर होते हैं, है कि नहीं है। तो आप लोगों को सारे राइटर के इंट्रोडक्शन को याद कर लेना है। जैसे कि इसमें जो चैप्टर दिया है उसे कब लिखा गया है, ठीक ना, उसे कब पब्लिश किया गया है, जो राइटर है उनका जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुआ है, और उनका गांव कौन सा है, विलेज या फिर सिटी, उनका एजुकेशन कहाँ हुआ है, उन्होंने सबसे पहले क्या लिखा था। इससे अदर कुछ नहीं, इंट्रोडक्शन में इतना काफ़ी है। अगर आप इतना कर रहे हैं, इंट्रोडक्शन में याद कर रहे हैं, तो आपके जो थ्री टाइप्स क्वेश्चन है वो कवर हो जाएगी। ये मेरा पहला टिप्स है, ठीक है ना। सेकंड देखिए स्टोरी। स्टोरी भी इंपॉर्टेंट रखती है क्योंकि आपका जो पाँच नंबर का या फिर दो नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आता है उसमें जैसे कि यहाँ पर मैं क्वेश्चन ली वो भी आपके बुक से ही है, जिसमें गांधी जी वाला जो चैप्टर है वहाँ से ली हूँ। तो इसमें क्या कह रहा है, describe is your own words, अपने शब्दों में आपको Gandhi ji final stay in London के बारे में लिखना है, है कि नहीं है। तो अगर आप इस स्टोरी को पढ़े हुए हैं तो आप दो से पाँच नंबर के लायक तो उसको ट्रांसलेट करके लिख ही सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट होती है स्टोरी। आपके पास जितने भी चैप्टर हैं उसको हिंदी में समरी को अच्छे से समझ लीजिए, सुन लीजिए, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। इसके लिए आपको तो बहुत सारा क्वेश्चन रटना भी नहीं है। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर के लिए एक भी क्वेश्चन रटने की जरूरत नहीं है। जब आप लॉन्ग क्वेश्चन याद कर रहे हैं और सारे समरी अच्छे से आपको याद है तो बस थोड़े से आपको ध्यान रखना है इंट्रोडक्शन में। आप लोग को जितना मैं टिप्स दी हूँ उतना को आप लोग जैसे याद किए हैं, तैयारी किए हैं, तो आपको जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर दो नंबर पाँच नंबर को आसानी से आपका बन जाएगा, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, ठीक है ना। ये आपका सेकंड टिप्स था। अब थर्ड देखिए पब्लिश्ड। अभी आप लोगों को पब्लिश्ड यहाँ पर मैं इंट्रोडक्शन में बताई थी, तो पब्लिश्ड यहाँ पर अलग से और बता रही हूँ। तो पब्लिश्ड में आप लोगों को याद करना है कि जो चैप्टर आपके बुक में है, सिलेबस में है, उस चैप्टर का पब्लिश्ड को ज़रूर देखना। जैसे आपके पास टेन चैप्टर है तो सारे चैप्टर के जो पब्लिश है ना, उसे कब पब्लिश किया है इसको ज़रूर याद रखना। अगर आप दस पब्लिश्ड को याद कर रहे हैं ना, टेन पब्लिश्ड याद कर रहे हैं सारे चैप्टर को, तो हंड्रेड परसेंट उसमें से एक दो तो फंसेगा ही फंसेगा। अगर नहीं फंस रहे मान लो तो निराश वाली बात नहीं है, आप उसको जो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है सब में से आता है उसको आप किसी भी पॉइंट में घुसा कर लिख सकते हो, किसी भी पॉइंट में, किसी भी पॉइंट के अंदर में आप लिख सकते हो। ये मेरा ज़बरदस्त ट्रिक है जो काफ़ी यूज़फुल है। यदि आप इसको फॉलो कर रहे हैं, देखिएगा बहुत बेहतरीन रिजल्ट आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है, आपके रिजल्ट में देखने को मिलेगा। एग्जाम तो आप अच्छा बनाएंगे ही बनाएंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, शॉर्ट क्वेश्चन है, उसे कैसे याद करना है। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ज़बरदस्त ट्रिक के साथ जो सिर्फ आपके लिए यूज़फुल है, आपके एग्जाम के लिए है।